ओम शांति। आज बाबा ने वरदान में कहा, मुख से बाबा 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 शब्द निकलता रहे। तो क्यों ना हम अभी एक एक्सरसाइज करते हैं जहाँ मुख से हमारा बाबा बाबा निकले 21 बार। कितनी बार? तो कैसे करना है वो मैं पहले आपको बताता हूँ, ताकि हम थोड़ा सा अलर्ट भी हो जाएंगे। सबसे पहली बात है कि हमारे ये दो हाथों का यूज़ करेंगे। तो पहले क्या करना है, ये दोनों जो पैर का जो ये हिस्सा है ना, इसको हम थोड़ा चार्ज करेंगे। तो 5 बार यहाँ करेंगे, कि फिर 5 बार है ना थोड़ा झुककर नीचे करेंगे। ये नीचे की तरफ अंदर से बाहर से ऐसा करेंगे, इसको भी बाहर से अंदर से ऐसा करेंगे। फिर जो है ना लेफ्ट साइड के हाथ को राइट साइड के हाथ से 5 बार करेंगे, ऊपर से नीचे तक, ओके। फिर राइट साइड के हाथ को भी लेफ्ट साइड के हाथ से ऊपर से नीचे तक करेंगे। तो 5 बार यहाँ हुआ, 5 बार यहाँ हुआ, 5 बार यहाँ हुआ, 5 बार यहाँ हुआ, कितना हुआ? 20 बार। और एक बार जो है ना वो ताली बजाएंगे। क्या करेंगे? ताली बजाएंगे लास्ट में। अभी कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे शिव बाबा एक, शिव बाबा दोन, शिव बाबा तीन, शिव बाबा चार, शिव बाबा पाँच, शिव बाबा छः, शिव बाबा सात, शिव बाबा आठ, शिव बाबा नौ, शिव बाबा दस, शिव बाबा ग्यारह, शिव बाबा बारह, शिव बाबा तेरह, शिव बाबा चौदह, शिव बाबा पंद्रह, शिव बाबा सोलह, शिव बाबा सत्रह, शिव बाबा अठारह, शिव बाबा उन्नीस, शिव बाबा बीस, शिव बाबा इक्कीस। सबको पता चला? एक बार करेंगे। ये तो मैंने दिखाया आपको डेमो, अभी हम दिल से करेंगे। हाँ, बाबा बाबा फिर से करेंगे एकदम, तो ये बॉडी पूरी आपकी एकदम चार्ज हो जाएगी। फिर से चलो, शिव बाबा एक, शिव बाबा दोन, शिव बाबा तीन, शिव बाबा चार, शिव बाबा पाँच, शिव छः, शिव बाबा सात, शिव बाबा आठ, शिव बाबा नौ, शिव बाबा दस, शिव बाबा ग्यारह, शिव बाबा बारह, शिव बाबा तेरह, शिव बाबा चौदह, शिव बाबा पंद्रह, शिव बाबा सोलह, शिव बाबा सत्रह, शिव बाबा अठारह, शिव बाबा उन्नीस, शिव बाबा बीस, शिव बाबा इक्कीस। ओके, तो आज वरदान को हमने सफल किया। बाबा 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 मुख से निकला। बहुत सुंदर 2023 में आप सभी से मुझे मिलना हुआ। मैं thanks कहूँगा दीदी का कि आपने मुझे कल भी निमंत्रण दिया और आज हम सभी बाबा के बच्चे आपस में मिल रहे हैं। तपस्या मास है और सुंदर तरीके से चारों ओर भी तपस्या चल रही है। उसी तपस्या को लेकर आज हम कुछ थोड़ा बात करेंगे जो हमने वर्तमान समय उसको डिज़ाइन किया है। ब्रह्मा सो विष्णु ऐसे कहा जाता है, क्योंकि मैं आते ही देखा फॉलो फादर की थीम लेकर आप सभी पुरुषार्थ कर रहे हो। तो बाबा को ऐसे एकदम ऐसे पहाड़ी पर ऐसे लेटा हुआ, ऐसे बाबा बैठा हुआ ऐसे देखा है, तो मुझे लगा कि ये बहुत सुंदर बात है कि फॉलो फादर हमें करना है। ये ब्रह्मा जो अक्षर है ना, ये ढाई अक्षर है, लेकिन विष्णु जो है ब्रह्मा बनने वाला, वो भी अक्षर कितना है? ढाई है। और कहते हैं ढाई अक्षर प्रेम के होते हैं। तो ये दोनों के अंदर इतना प्यार है, लेकिन एक प्यार है वो शांति वाला है और दूसरा जो प्यार है विष्णु का वो सुख वाला है। और हमें सुख और शांति दोनों का अनुभव करना है। इसीलिए अगले जन्म का अनुभव भी हमें वर्तमान जन्म में ही करना है। इसीलिए दोनों का अभ्यास किया जाता है। तो बाबा को भी जो दोनों अभ्यास शिव बाबा ने इस संगम युग में ही करवाया था, तो हम बच्चों को भी वैसा ही अभ्यास इस संगम युग में करना है। तो ब्रह्मा सो विष्णु, ये जो दोनों अक्षर जो है, ब्रह्मा क्या सिखाता है हमें? निश्चय बुद्धि बनो। जैसे आज का भी सोमान जो है आप सभी सुन रहे होंगे, निश्चय बुद्धि विजयी आत्मा हूँ।
तो निश्चय बुद्धि जो है वो ब्रह्मा का प्रतीक है और निश्चिंत जीवन जो है वो किसकी है? विष्णु की है। तो ये दोनों का एक दूसरे से मिलाप है। अगर आप ब्रह्मा बनेंगे तो विष्णु बन जा ही जाएंगे, अगर आप निश्चय बुद्धि बनेंगे तो आप निश्चिंत जीवन अवश्य आपको जीने का अनुभव होगा। इसीलिए हमारा फाउंडेशन सबसे पहला रखना है कि निश्चय बुद्धि बनना है। तो ब्रह्मा के हम बहुत सारे कदम फॉलो करते हैं ना, लेकिन ब्रह्मा बाबा ने नेक्स्ट बातों को देखकर वो चार कदम बाबा ने पहले फॉलो किया कि मैं विष्णु जो बनने वाला हूँ तो वो कैसे है, वो बाबा ने पहला धारण करना शुरू कर दिया। और इसीलिए बाबा निश्चिंत बना संगम युग पर भी। तो वो कौन से कदम, वो चार कदम की आज हम बात करेंगे। अगर हमें ब्रह्मा सो विष्णु अर्थात निश्चय बुद्धि से निश्चिंत जीवन वाला अगर बनना है, पहली बात ध्यान देंगे सभी कि हमें शंखधारी बनना है। विष्णु के हाथ में क्या होता है? बाबा ने देखा कि ये जो अलंकार है ये मुझे निश्चय बुद्धि के साथ साथ निश्चिंत जीवन भी देगा। शंखधारी, शंखधारी क्या होता है? अर्थात आपको ज्ञान सुनाना है। शंख का अर्थ ही होता है ज्ञान सुनाना। बीच में आपने एक व्हाट्सएप पर एक क्लिप भी आई थी, एक संत था, उन्होंने शंख जो है वो छः मिनट बजाया था। कितना मिनट? आपने देखा होगा किसी ने, छः मिनट उसने लगातार उस शंख को बजाया था। आप सोच सकते हो कि उनका लंग्स होगा कितना पावरफुल होगा। वो इंटरनेशनल न्यूज़ बन गई, वो न्यूज़ पूरी इंटरनेशनल बन गई। उन्होंने छः मिनट का शंख बनाया था। तो हमें भी बाबा कहता है, बच्चे तुम्हें ज्ञान जो है सुनाने का जो शंख ध्वनि है वो लगातार करना है। हम बच्चे क्या हो जाते हैं, थक जाते हैं, किसी ने कुछ बोला कुछ किया तो हम ज्ञान नहीं सुनाते हैं, हम चुप रहते हैं। लेकिन ब्रह्मा बाबा ने भी अपने जीवन में अनेक समस्याएं आने के बाद भी, अनेक प्रॉब्लम्स आने के बाद भी ज्ञान सुनाना बंद नहीं किया। बाबा हमेशा कहता था, ये ज्ञान उसका है ना, तो वो ज्ञान मुझे सबको देना है।
तो मेरा बाप कौन है, यह स्मृति बाबा को हमेशा रही कि मेरा बाप ज्ञान का सागर है और ज्ञान का सागर सत्य ज्ञान देगा, इसीलिए उस ज्ञान को मुझे जन जन तक पहुंचाना है। ये बाबा ने स्मृति में रखते हुए शंख ध्वनि हमेशा की। और इसीलिए हम सभी बच्चों को भी ये बात ध्यान रखनी है कि ऐसे नहीं कि अभी सबको ज्ञान परिवार में सुना दिया, अभी सबको तो कोर्स हो गया है, अभी हमको उनको सुनाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, कोर्स हो गया है, एडवांस कोर्स करो ना, उनको और कुछ अच्छी अच्छी बातें बताइए, कुछ अनुभव युक्त दादियों की बातें। एडवांस कोर्स माना क्या, दादियों की बातें। ठीक है, बाबा ने जो ज्ञान सुनाया वो आपने सुना, लेकिन अभी का जो वर्तमान समय का जो सिलसिला है वो दादियों के अनुभव सुनाओ, ताकि वो अनुभव के आधार से वो आत्माएँ ज्ञान में आ सकती है। इसीलिए हम सभी बच्चों को शंख ध्वनि कभी बंद नहीं करना है, हमेशा ज्ञान सुनाना है। इसलिए भाई बहनें देखो, कितने भी बड़े होने के बाद भी ना कोई भी आता है तो उसको ज्ञान जरूर सुनाती है। थोड़ा तो दो मिनट बाकी बहनें उनको मिलेगी, लेकिन जो सीनियर बहन होगी ना वो दो मिनट मिलकर उसको जरूर ज्ञान सुनाएगी। क्यों? क्योंकि बाबा ने भी शंख ध्वनि करते हुए आगे बढ़े। लास्ट तक भी बाबा मुरली मिस नहीं किया। कहते हैं ना, मुरली सुनाता रहा, क्योंकि इतनी ठंडी में भी बाबा जो था ना वो रज़ई लेकर, माना गोद, उसको आप लोग क्या बोलते हैं, गोदड़ी, वो जयपुर की थी उस समय, वो बाबा को दिया था तो जयपुर की, वो डालकर बाबा फिर भी इतनी ठंडी में मुख नहीं चलता है ना, हाथ कांपते रहते हैं, फिर भी बाबा शंख ध्वनि करता रहा, क्योंकि बाबा का लक्ष्य था कि मैं जो बनने वाला हूँ, जिससे मुझे निश्चिंत जीवन आने वाली है, वो है शंख ध्वनि करना। इसलिए आप सभी भी ध्यान रखें, हमें ऐसे ब्रह्मा सो विष्णु के जैसा अगर बनना है तो शंखधारी बनना होगा। लेकिन उसके लिए स्मृति रखनी होगी कि मेरा बाप कौन है। यह स्मृति ही आपको क्या करेगी, उस कार्य के लिए प्रवृत्त करेगी, वो तुम्हें करना है। मेरा बाप अगर ज्ञान का सागर है तो मेरा भी फर्ज बनता है सबको ज्ञान देना। इसलिए दीदी आपको कहानी सुनाती होगी ना, एक बच्ची जब फ्लाइट से जब सफ़र कर रही थी तो अचानक फ्लाइट में कुछ तो बिगाड़ आ गया, और बिगाड़ के कारण क्या हो गया, सब पैसेंजर एकदम घबरा गए, लेकिन वो बच्ची एकदम निश्चिंत होकर बैठी थी। क्यों?
तो लोग भी पूछने लगे कि भाई तू क्यों ऐसे एकदम निश्चिंत है, सब लोग इधर उधर जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि जो इस फ्लाइट का जो मुख्य पायलट है ना, वो मेरा बाप है। तो वो कितना नशा था उस छोटी बच्ची को भी कि वो मेरा बाप है। अगर उस बच्ची को इतना निश्चय है तो हम बच्चों को भी ये निश्चय होना चाहिए ना कि मेरा बाप भी ज्ञान का सागर है, तो मुझे भी तो क्या करना चाहिए, शंखधारी बनकर मुझे सबको ज्ञान सुनाना है। तो आज से सभी ध्यान देंगे। हमने सबको एक प्रोजेक्ट दिया था तीन महीने पूर्व, क्योंकि हमारा सेंटर ओपनिंग होने वाला था, तो हमने 18 जनवरी तक सबको कहा था तीन महीने में आपको एक बच्चे को जन्म देना है। कितना? एक बच्चे को, ताकि आपको उसको सेंटर तक लेकर आना है, उसका हम कोर्स कराएंगे, कोर्स करने के बाद पालना आपको करनी है, उसको ध्यान देना है वो आ रहा है नहीं आ रहा है। गवर्नमेंट भी कहती है ना कि भाई तुम पौधा लगाने का, और पौधा लगाने के बाद उसको पानी खाद कौन डाला, डालना आपको ही डालना है, हमें नहीं डालना है, ताकि वो थोड़ा बड़ा हो जाए ना, फिर वो आ-, आगे चलेगा। उसी रीति हम सभी बच्चों को ये ध्यान रखें, अभी 18 फरवरी आ रही है, तो 18 फरवरी माना अभी आपके हाथ में अंदाजन एक डेढ़ मास का टाइम पकड़ कर चलिए, तो इतना टाइम है, तो 18 ज-, फरवरी तक माना शिवरात्रि आ रही है, तो शिवरात्रि तक आपको एक व्यक्ति को ज्ञान सुनाकर उसको सेंटर तक लाकर उसको बड़ा करना आपकी जिम्मेवारी है। करेंगे सभी ऐसा? 18। तो यहाँ जितने बैठे हैं 18 फरवरी तक कितने हो जाएंगे? डबल हो जाएंगे ना, तो रैली भी कितनी अच्छी निकलेगी बड़ी। हाँ, तो सभी ये संकल्प लेना है। उस संकल्प से क्या हो जाता है, एक रिजल्ट आती है। और अभी हम देख रहे हैं इस टाइम पर इतने लोग कोर्स में आ रहे हैं कि एक ही टाइम पर 10-10 लोग कोर्स कर रहे हैं। तो कहने का भाव है, जहाँ एक व्यक्ति कोर्स करने वाला, वहाँ 10 लोगों का अभी कोर्स करना पड़ रहा है। तो ये जो शंख ध्वनि है, शंखधारी बनकर आप सभी को ये काम करना है। सिर्फ बहनें नहीं काम करेगी, आपको भी करना है। जब आप उनको वहाँ भू भू करके ज्ञान सुनाकर यहाँ तक लेकर आएंगे, तब जो निमित्त आत्माएं हैं वो उनको क्या करेगी, शंखधारी बनाएगी, माना वो भी दूसरों को ज्ञान सुनाने वाले बनेंगे। तो सबसे पहले ऐसा निश्चय बुद्धि के आधार से निश्चिंत जीवन अगर जीना है, ब्रह्मा सो विष्णु की तरफ कदम बढ़ाना है, तो पहला क्या बनेंगे? शंखधारी। दूसरी चीज, उसके लिए एक प्रयोग भी करें आप। हर टाइम क्या होता है कि जैसे योग के माध्यम से हम सभी प्रयोग करते हैं ना, तो उसी रीति से हमें ये प्रयोग भी करना है कि ब्रह्मा सो विष्णु के लिए शंखधारी बनना है, तो उसके लिए हमें कौन सा प्रयोग करना जरूरी है। तो बाबा ने भी अलग-अलग प्रयोग माध्यम से किए हुए थे, तो उसमें से समझो एक प्रयोग आपको करना है कि शंखधारी बनने के लिए सभी एकदम आराम से बैठेंगे और हम उसका प्रयोग को अनुभव भी करेंगे। चलो सभी ध्यान देंगे। अगर मुझे शंखधारी बनना है, ब्रह्मा सो विष्णु अर्थात निश्चय बुद्धि से निश्चिंत जीवन का अनुभव करना है, सभी ध्यान दे। जैसे बाबा को अनुभव हुआ, अहम विष्णु ततत्वम। देखो सभी आंखों के सामने विष्णु चतुर्भुज है और मुझे कह रहा है अहम विष्णु ततत्वम। और उस आवाज को सुनकर धीरे धीरे विष्णु चतुर्भुज आगे कदम बढ़ा रहा है और आगे आते आते मुझ में समा रहा है। सभी आंखें बंद करो, फील करो, विष्णु चतुर्भुज मुझ में समा गया है और मैं निश्चिंत जीवन का अनुभव कर रहा हूँ। ज्ञान से भरपूरता का अनुभव कर रहा हूँ, क्योंकि मैं शंखधारी हूँ। धीरे धीरे आंखें खोलो।
ओम शांति। तो ऐसे बाबा ने भी जब ये अनुभव किया और फिर बाबा के अंदर वो परिवर्तन हुआ ज्ञान सुनाने का। दूसरी चीज ध्यान देंगे, चक्रधारी बनो। क्या बनो? चक्रधारी। आज धारी शब्द याद रखेंगे। पहले शंखधारी, दूसरा है चक्रधारी। देखो, साइकिल को चलाने के लिए भी तो क्या चाहिए? चक्र चाहिए। उसके बिना साइकिल चलेगी? गाड़ी को भी चलाने के लिए क्या चाहिए? चक्र चाहिए। साइकिल कहो, गाड़ी कहो, उसको चलाने के लिए साइकिल चाहिए। ये सुविधा के लिए है, ये सुविधाएँ प्रदान कर रहा है वो चक्र। लेकिन सुरक्षा के लिए भी हमें चक्र चाहिए, इसीलिए वो चक्रधारी बनना है। सुरक्षा करने के लिए हमें चक्रधारी भी बनना है। लेकिन हमें सुविधा और सुरक्षा के बीच में ही नहीं अटकना है, हमें समाधि की ओर चलना है। कहाँ चलना है? समाधि की ओर चलना है। उसके लिए भी चक्र चाहिए, और वो है स्वदर्शन चक्र। कौन सा चक्र? या आत्मदर्शन चक्र। जो आत्मा स्वदर्शन चक्र की तरफ, आत्मदर्शन चक्र की तरफ अपनी कदम बढ़ाती है, वो समाधि की ओर चलती है, अर्थात अशरीरीपन की ओर चलती है। जो मुरली में भी आज बाबा ने बहुत सुंदर शब्द कहा कि बच्चे अशरीरी बनो, अभ्यास करो उसका। तो ये अभ्यास हमें कर, कराएगा, हमें आत्मदर्शन से होगा। इसलिए समाधि के लिए भी चक्र की जरूरत पड़ती है। तो वो चक्र हमें क्या करना होगा? धारण करना होगा कि आत्मदर्शन, स्वदर्शन, हमें उस चक्र की अनुभूति करनी होगी। तो इसके लिए मैं कौन हूँ ये हमें जानना होगा। पहले हमने जाना कि मेरा बाप कौन है, शंखधारी में ज्ञान का सागर है, ये हमने सुना। लेकिन हमें चक्रधारी में हमें ये स्वमान जागृत करना है कि मैं कौन हूँ। जब ये आपको पता चलेगा कि मैं कौन हूँ, माना जब पहले शुरू में आते हैं तो हमें पता चलता है कि मैं कौन हूँ, लेकिन बाबा कहता है तुम धीरे धीरे जब आगे बढ़ते हो तो तुम्हारी अंतिम स्टेज ये आ जाती है कि मैं कौन सी आत्मा हूँ। ये जिसने जाना वो आत्मा अपनी अव्यक्त स्थिति के लिए या आगे की स्थिति के लिए वो अग्रसर कदम रखती है। तो इसीलिए हम सभी बच्चों को भी ये ध्यान देना है कि हमें क्या करना है, चक्रधारी बनना है। तो सभी ऐसे चक्रधारी बनने के लिए निरंतर हमें अभ्यास करना है स्वदर्शन का, मैं कौन सी आत्मा हूँ।
तो हमें बाबा ने खास ड्रिल दिया है अलग-अलग प्रकार की। कल भी दीदी मेरे से बात कर रहे थे, इतना सारा फंक्शन के बाद भी देखो जिसको जो इंटरेस्ट होता है ना वो वही बात करता है। तो मैंने कल दीदी से देखा कि उनको एक ही इंटरेस्ट है कि हमारी स्थिति कैसे हो, हमारा योग कैसे अच्छा हो, उसके लिए कैसे अलग-अलग आइडियाज़ हो। इतना सारा प्रोग्राम के बाद कोई इतना ये बात करेगा क्या? लेकिन कल वही बात चल रही थी हमारी। तो ड्रिल, अलग-अलग प्रकार की ड्रिल। हमने भी बीच में एक ऐसी अलग-अलग भट्टियाँ की थी जिसको अलग-अलग नाम दिया था, ब्रह्मा की भट्टी, विष्णु की भट्टी, शंकर की भट्टी। अभी दीदी ने वैसे भी मुझे बोला है कि भाई अगली बार आके थोड़ा तेरह घंटे की वगैरह, तो उसमें चाहिए तो हम ये अभ्यास करेंगे। लेकिन उसमें से मैं ये बात कहने जा रहा था कि कैसे हमें अपना अभ्यास बढ़ाना है चक्रधारी बनकर, कि मैं कौन सी आत्मा हूँ। तो उसमें बाबा ने पांच स्वरूपों का जो ड्रिल दिया है कि अनादि स्वरूप, और कौन सा है? आदि स्वरूप, और कौन सा है? पूज्य स्वरूप, और कौन सा है? ब्राह्मण स्वरूप, फरिश्ता स्वरूप। उसको हमने क्या किया, थोड़ा मॉडिफाई किया उसको हमने, क्योंकि हमें ब्रह्मा की भट्टी करनी थी ना, तो हमने सोचा ये तो कॉमन पैटर्न है जो बाबा ने दिया हुआ है, हमें कुछ दूसरा अलग सोचना है। तो हमने कैसे किया, उसको अपने ब्राह्मणों की दिनचर्या में उसको डाला और उसको एक भट्टी का स्वरूप बनाया। मान लीजिए कि दिन की शुरुआत हम ब्राह्मणों की कब होती है? अमृत वेले से। कब होती है? अमृत वेले से। तो हमारा अनादि स्वरूप है ना, उसको हमने अमृत वेले में डाल दिया कि हमारा अनादि स्वरूप इस तरह से होगा, क्योंकि उस दिन उस समय हम बिंदु रूप का अभ्यास करते हैं कि मैं आत्मा हूँ, ये अभ्यास करते हैं, तो उसको हमने अमृत वेले के इसमें डाला और वो हमने इफेक्ट दिया कि भाई ऐसे ऐसे होगा, गीत बजेगा और उसके बाद में अमृत वेला हो रही है, भले आठ बजा है लेकिन हमने वो इफेक्ट दिया और वो अभ्यास करवाया, तो अनादि स्वरूप। फिर जो है नेक्स्ट हम कहाँ आते हैं? आदि स्वरूप में। हमने उसको कैसे किया, ब्राह्मणों की लाइफ के लिए हमारी आदि शुरुआत होती है मुरली से। कहाँ से शुरुआत होती है? तो जैसे आप अभी मुरली में आए हो तो ये हमारी शुरुआत हो गई है। माना सतयुग में जाने के बाद सभी सुख शांति में कैसे ऐसे अच्छे रहते ना, तो ऐसे वो अनुभव कराते हैं। हमने मुरली में आने के बाद भी आपका चेहरा सबका खिला रहता है या थोड़ा सा मुरझा रहता है? कैसा रहता है भाई? तो जरा हंसो ना फिर सभी आप। तो मुरली सुनने से हमारा सतयुगी चेहरा बन जाता है, क्योंकि बाबा ज्ञान सुनाता रहता है और हमारा, तो हमने उसको मुरली के हिसाब से उसको सेटअप किया कि कैसे मुरली चल रही है, मुरली के गीत बजाए और वो फिर अनुभव कराया। फिर तीसरा जो है हमारा पूज्य स्वरूप।
तो पूज्य स्वरूप के लिए हमने उसको स्वमान के साथ डाला कि बाबा हमको स्वमान देता है, तुम ही वो चैतन्य मूर्ति हो जो मंदिरों में स्थित है, जहाँ भक्त लोग आकर आपकी पूजा अर्चना करते हैं। तो उसके लिए हमने स्वमान को जागृत किया कि मैं कौन कौन सी आत्मा हूँ, उसको जागृत करके हमने वो पूज्य स्वरूप में डाला। फिर तीसरी चौथी स्टेप में आ गए कि ब्राह्मण स्वरूप। तो ब्राह्मण स्वरूप में हमने उसको डाला कि ट्रैफिक कंट्रोल के साथ, कि ब्राह्मण माना क्या करेगा, वो बीच बीच में रुक कर बाबा को याद करेगा। ट्रैफिक कंट्रोल ये नहीं कि आप वो टाइम पे ही करना है, आप कभी भी बीच बीच में रुक गए और बाबा को याद किया, माना ये भी क्या हो गया आपका ट्रैफिक कंट्रोल ही हो गया। तो उसको हमने ट्रैफिक कंट्रोल के साथ जोड़ा। और लास्ट में जो हमारा फरिश्ता स्वरूप था, क्योंकि ब्राह्मणों की दिनचर्या में अमृत वेला, मुरली, सोमान का अभ्यास, ट्रैफिक कंट्रोल के साथ साथ एक पांचवा अभ्यास है जो महत्वपूर्ण है, वो है मौन का अभ्यास। अपने दिल से भले पंद्रह मिनट भी आप करो ना मौन, लेकिन आप टारगेट रखो कि मुझे इस टाइम पे मौन रखना है। तो देखो उस टाइम का जो अभ्यास होगा ना, वो बहुत सुंदर होगा। तो इसीलिए ये हो गई ब्रह्मा की भट्टी, ताकि ये जो आप करेंगे अनुभव तो आपको ये ब्रह्मा का अनुभव होगा, ब्रह्मा की स्थिति का अनुभव होगा, ब्रह्मा ने कैसे जीवन जिया उसका अनुभव होगा। तो चक्रधारी बनने के लिए हमें ये अंदर चक्र चलाना पड़ेगा कि कैसे ब्रह्मा बाबा निश्चय बुद्धि से निश्चिंत जीवन की ओर गया। जब हम चक्र नहीं चलाएंगे ना तो चक्र भी तो जाम हो जाता है ना भाई। घड़ी देखो, घड़ी के अंदर भी उस दिन हमारी एक घड़ी रिपेयर करने के लिए हमारे पास भाई आते हैं, वीरेंद्र भाई, उनको बोला भाई बहुत दिन से घड़ी बंद पड़ रही है। अब उसने क्या किया कि घड़ी भाई बंद नहीं पड़ी है, क्योंकि उसको मालूम होगा। उसने क्या किया, वही सेल को निकाल कर उसको थोड़ा ठोका और घड़ी तुरंत चालू हो गई। मैंने कहा ऐसे कैसे? तो उन्होंने कहा उसके अंदर एक मैग्नेट रहता है, ज़्यादा दिन उसको आप यूज़ नहीं करोगे ना तो मैग्नेट क्या हो जाता है, थोड़ा चिपक जाता है। अब अगर उसको ठोकेंगे तो घड़ी चालू हो गई। तो हमें भी अभी क्या करना है भाई सबको, जब तक ठोकेंगे नहीं। देखो कोई भी एक खिला होता है ना, उसको गहराई अंदर की ओर अगर आपको डालना है ना तो उसको बार बार हैमरिंग करना ही पड़ेगा। जितना आप हैमरिंग करोगे ना वो अंदर की ओर जाएगा। इसीलिए तो हम आपको रोज़ क्यों बुलाते हैं भाई, रोज़ आइए रोज़ आइए, क्योंकि हमें ब्रह्मा सो विष्णु इस संगम युग से हमें सतयुग की ओर जाना है। निश्चय बुद्धि से निश्चिंत जीवन का अनुभव करने के लिए ही तो हम आपको बुलाते हैं। इसलिए चक्रधारी बनो। बनेंगे सभी चक्रधारी ऐसे? तो पहला हो गया शंखधारी, दूसरा हो गया चक्रधारी, तीसरा बनेंगे गदाधारी। क्या बनेंगे भाई सभी? गदाधारी। क्योंकि गदा भी तो किस लिए यूज करते हैं भाई? आ, युद्ध करने के लिए, आ, विजयी बनने के लिए। तो उसी तरह से बाबा भी हम बच्चों को कहता है तुम्हें गदाधारी इसलिए बनाया रहा हूँ क्योंकि तुम जिस युग में रह रहे हो ना, वो माया का युग है, और इस माया के युग में रहते हुए आपको विकारों पर विजय पाना है। तो इसीलिए हम सभी बच्चों को क्या करना है, वो गदाधारी का उपयोग करना है। जैसे आप लोग भी कहते हो ना, जैसे दीदी भी मेरे को कल बता रहे थे कि हमने एक ऐसा प्रयोग किया जिस प्रयोग के आधार से एक तरफ ऐसे गुण रखे और दूसरे तरफ चार कुर्सियाँ रखकर उसमें विकार रखे, काम क्रोध लोभ मोह, और फिर वो व्यक्ति को अगर वो कुर्सी पे बैठा है तो वो क्यों आ रहा है वो बताएगा, और फिर उसके अपोजिट में कौन सा गुण होगा ना वो उठकर बता के फिर उसको कैसे हल करना है वो बताएगा। तो इसी रीति से हमें क्या करना है, ये इन विकारों पर विजय प्राप्त करने के लिए हमें भी गदाधारी बनना होगा। जैसे काम विकार है तो पवित्रता को धारण करना होगा, अगर क्रोध है तो शांति को धारण करना होगा, लोभ है तो संतुष्टता को लेना होगा, मोह है तो वैराग्य को धारण करना होगा, और फिर अहंकार है तो विनम्रता को धारण करना होगा। इसलिए अहंकार भी है ना, इतना ऐसा विकार है जिसके पीछे एक लिंक लगती है, अ से ही शुरू होती है वो लिंक। अहंकारी व्यक्ति है ना, आसक्ति वाला होगा। कैसे होगा? आसक्ति वाला होगा। उसको आसक्ति जरूर होगी कि मुझे मान मिले, शान मिले, उसकी आसक्ति जरूर रहेगी। और तीसरी, दूसरी चीज़ और एक होगा, वो आग्रही भी होगा। उसको बार बार आग्रह करना पड़ेगा, भाई बैठो बैठो स्टेज पे, बैठो बैठो स्टेज पे। वो फिर वो मना आग्रही भी होगा, उसको आग्रह करने के बिना वो मान को स्वीकार नहीं करेगा। तो एक तो वो कैसे होगा, अहंकारी व्यक्ति आसक्ति वाला होगा, दूसरा वो कैसे होगा, आग्रही होगा, और तीसरा वो अधिकार जताएगा। कैसे जताएगा? अधिकार। आप कभी भी देखो अहंकारी व्यक्ति के अंदर ये तीन जो बातें हैं ना आपको स्पष्ट दिखाई देगी कि वो आसक्ति होगी, आग्रही वाला और अधिकार जताने वाला होगा। तो कहने का बाबा यही बात कहता है, बच्चे आप इसको ध्यान पे रखते हुए स्टडी करो कि कैसे मुझे हर एक विकार को जीतना है। उसके लिए एक बहुत सुंदर एक अभ्यास हम अभी लेटेस्ट कर रहे हैं कि ऐसे समय पर हमें कौन-कौन से अभ्यास मदद करेंगे।
आप सभी भी करें, बहुत अच्छा अनुभव होता है अशरीरी बनने के लिए, क्योंकि जब तक हम इस देह से अलग नहीं होंगे या इस देह में रहते हुए भी मैं आत्मा अलग हूँ ये महसूस नहीं करेंगे ना, तब तक ये विकार जो है ना उसके ऊपर आप गदाधारी बनकर विजय नहीं प्राप्त करेंगे। उसके लिए ज़रूरी है कुछ ऐसा टाइम, जिस टाइम पर आप कुछ काम करेंगे ना तभी वो टाइम क्या, देखो बाबा भी कहता है जब आपके पास शक्तियाँ सबके पास है, गुण सबके पास है, लेकिन क्या होता है वो टाइम पर इमर्ज होना चाहिए, स्मृति में आना चाहिए, तब जाकर क्या होगा कि वो बात बराबर बनेगी। उसी रीति से ये भी बात है हम बच्चों के लिए। तो हमने क्या किया, अठारह बाबा का अठारह जनवरी है ना, अठारह का आंकड़ा है, तो हमने कहा कि दिन भर में आपको अठारह बार, कितनी बार ये अभ्यास करना है, लेकिन वो कभी भी नहीं करना है। जो भी बाबा ने अभ्यास दिए हुए हैं, जो मधुबन से आए होंगे, वो अभ्यास करने के लिए हमने कहा कि वो कभी भी करना वो तो ठीक है, लेकिन अगर निश्चित टाइम पर अगर आप करेंगे तो उसका इफ़ेक्ट जो है वो एकदम गहराई वाला होगा और अनुभव युक्त होगा। वो अठारह टाइम कौन से, क्योंकि सवेरे आप कितना बजे सभी उठेंगे, चार बजे उठते हैं, लेकिन चार बजकर चार मिनट मोबाइल में अगर आप देखोगे ना जीरो फोर जीरो फोर आता है ना, उस टाइम आप याद करके देखना कुछ सेकंड के लिए, जब तक वो चार का पाँच हो जाए ना तब तक आप करना अभ्यास, और कुछ ज़्यादा मत करो। मैं आत्मा बिंदु स्वरूप और मेरे से प्रकाश निकल रहा है, इतना ही बस सोचो आप, देखना। फिर क्या करें, जीरो फाइव जीरो फाइव आता है ना, एक घंटे के बाद आएगा कि नहीं आएगा, फिर zero six zero six, zero seven zero seven, zero eight zero eight, zero nine zero nine, दस दस, ग्यारह ग्यारह, बारह बारह, तेरह तेरह, चौदह चौदह, पंद्रह, ऐसे आपको रात को तेईस तेईस तक, क्योंकि बॉम्बे वाले कोई ग्यारह के पहले हम लोग नहीं सोते हैं, तो वो भले न हो आपका अठारह बार न हो, लेकिन कम से कम आठ बार तो कर सकते हो ना भाई। इसलिए इस टाइम पर अगर आप अभ्यास करके, बहुतों का ये अनुभव रहा है कि इस टाइम पर याद करने के, हम कहते हैं इसको बाबा का टाइम है ये। कौन सा टाइम है ये? क्योंकि उस समय बाबा आपको बोल रहा है बच्चे तुम याद करो, और उस टाइम पर याद करने से हमारी स्थिति जल्दी बन रही है। तो कुछ सेकंड के लिए आप ऐसे इन विकारों पर विजय प्राप्त करने के लिए, गदाधारी बनने के लिए आप एक ऐसा अभ्यास करो जो टाइम पर अटेंशन देकर उसको ध्यान दो। भले दो मिनट पहले या कुछ सेकंड पहले आपको मालूम पड़ रहा है कि भाई अभी चार बजकर चार मिनट होने वाला है, दस बजकर दस मिनट होने वाला है, तो अटेंशन से अगर आप पुरुषार्थ करेंगे ना, आपको उस समय की अनुभूति कुछ अनोखी और अद्भुत होगी। तो ऐसे अनोखी और अद्भुत अनुभूति के लिए हमको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा क्या नहीं पड़ेगा? बिना ध्यान के तो नहीं होगा ना भाई।
तो इसीलिए कुछ बातें, क्योंकि बाबा ने भी कई पुरुषार्थ ध्यान देकर कराया, कई पुरुषार्थ सहज हो जाता है, लेकिन कई पुरुषार्थ के लिए हमें ध्यान देना पड़ता है। और ये विकारों के लिए तो हमको ध्यान देना ही पड़ेगा। कभी लोभ आ जाएगा ये हम नहीं बोल सकते हैं, कभी भी मन के अंदर आ जाएगी बात, लेकिन इसके लिए हमें ध्यान देना पड़ेगा। उसी रीति हमें भी ये अनुभव करने के लिए इस टाइम के महत्व को जानना होगा। तो करेंगे ऐसे? हाँ या ना? कोई कुछ बोल नहीं रहा है। ये बहुत यूनिकनेस बात है, आप करके देखना, आपको बहुत अच्छा अनुभव होगा इसका। तो इसीलिए बाबा ने भी अपने जीवन के अंदर ऐसे गदाधारी बनकर विकारों पर जीत पाकर बहुत सुंदर अनुभव कराया। बाबा ने कौन सा अनुभव किया कि समुंदर में तूफान है, लहरें बहुत जोर जोर से उठ रही है, उसके अंदर बहुत बड़ा सांप भी है, और फिर भी विष्णु के समान, विष्णु जो है ना आराम से उसके अंदर सोया हुआ है। देखा है ना चित्र आप सभी ने? ये हमारा ही चित्र है। बाबा ये कहते हुए अभ्यास करता था कि भले कितने भी विकारों रूपी सांप मेरे सामने आए, अलग-अलग परिस्थितियों की लहरें मेरे सामने आ जाए, फिर भी मेरा जीवन निश्चय बुद्धि के आधार से निश्चिंत ही रहेगा। और ये अनुभव के आधार से बाबा ने अपने विकारों पर जीत प्राप्त करके ब्रह्मा सो विष्णु बना। इसलिए हम बच्चों को भी ये अनुभव करना है। योग में अनुभव करें सभी। चलो सभी एक मिनट के लिए अनुभव करेंगे। सभी ध्यान दे। बहुत दूर दूर तक समुंदर फैला हुआ दिखाई दे रहा है। चारों ओर पानी ही पानी, लहरें कोई छोटी कोई बड़ी, कोई लहरें तो तूफान मचाने वाली। मैं देख रहा हूँ समुंदर के बीच में एक बहुत बड़ा सांप, पांच फनी वाला, जिसके ऊपर विष्णु आराम से लेटा हुआ है। चित्र को सामने लाओ।
अब स्वयं को देखो, आंखें बंद करो, देखो मेरा जीवन के आसपास जो भी छोटी मोटी बातें आती है, बड़ी बातें आती है, वो एक लहरों के समान है। और इस जीवन रूपी सागर में पांच विकार रूपी सांप मेरे चारों ओर घेर कर बैठा हुआ है। लेकिन मैं आत्मा एकदम निश्चय बुद्धिवान हूं कि मेरा रक्षक कौन है। जो विश्व का रक्षक विश्व पिता मेरा है, तो मैं एकदम निश्चिंत हूं। भले ही चारों ओर से विकारों का प्रभाव हो, कलयुगी वातावरण का प्रभाव हो, फिर भी मैं आत्मा एकदम निश्चिंत होकर जीवन जी रही हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा रक्षक छत्र छाया के रूप में मेरी रक्षा कर रहा है। बस आज ये संकल्प ले, कोई भी विकार या कोई भी परिस्थितियां मेरे सामने अगर आ जाए तो मुझे याद रखना है कि मेरा बॉडीगार्ड कौन है। तो देखो आपका जीवन एकदम निश्चिंत हो जाएगा। अब धीरे धीरे आंखें खोलो।
ओम शांति। तो बाबा ने ये अनुभव किया कि सब कुछ होते हुए भी बाबा ने सदैव ये समझा कि मैं गदाधारी हूँ, मैं विजयी हूँ। ये बाबा की स्मृति बाबा को कहाँ से कहाँ लेकर गई। चौथी चीज, हमें शंखधारी बनना है, हमें गदाधारी बनना है, हमें चक्रधारी बनना है और हमें कमल पुष्पधारी बनना है। बाबा ने अपने जीवन के अंदर कमल पुष्प जैसा जीवन को बनाने के लिए कई धारणाएँ अपनाई थी। ऐसे ही नहीं बनता है कमल पुष्प जैसा जीवन, उसके लिए कोई ऐसे नियम मर्यादाएँ आपको बनानी पड़ती है। मर्यादा युक्त जीवन ही आपको कमल पुष्प के समान बनाएगा। और बाबा ने ऐसे बनाया था। हमारे पास एक युगल आते हैं, एकदम यंग है, लेकिन उनका ट्यूनिंग देख, देखता हूँ ना, तब ये महसूसता आती है कि देखो ये कमल पुष्पधारी कैसे है। वो जो भाई है ना, उसको अगर दीदी ने कुछ पूछा ना कि भाई सोमनाथ भाई कि ये ये बात है तो पुष्पा बहन से जरा बात करो ना, तो वो क्या कहेगा, आप ही माता जी से बात करो। वो क्या कहेगा, आप माता से बात करो। माना वो अपने पत्नी को किसका दर्जा दे रहा है, माना उसके मुख में जो है ना माता। ऐसा परिवार कमल पुष्पधारी परिवार है। तो हम बच्चों को भी ये ऐसी कुछ मर्यादाएँ कुछ लगानी पड़ेगी। जब तक नहीं लगाएँगे ना, ऐसा ही जीवन नहीं होता है। बाबा ने भी अपने जीवन के अंदर कमल पुष्पधारी के लिए बाबा ने यही नियम अपनाए थे। बाबा भी अपने पत्नी को, जशोदा जो थे बाबा के जो युगल, तो उनको भी वो माँ कहते थे। तो कहने का ये भाव है कि हम सभी बच्चों को भी ये धारणाएँ करनी होगी कि मेरा भी जीवन अगर ऐसा कमल पुष्पधारी जैसा बनना है तो धारणाएँ बनानी पड़ेगी। कौन सी धारणाएँ? छोटी-छोटी धारणाएँ अपनाओ, बड़ी-बड़ी मत। कहाँ भी जाता है कमल पुष्पधारी वही बनता है जो क मना कोमल होता है। सभी ध्यान देंगे, जो कोमल होगा वही कमल पुष्पधारी बनेगा। लेकिन हमारे बोल भी कभी कोमल होते हैं क्या, बताइए भाई?
कभी हमारे बोल भी कमलधारी ऐसे, कोमलधारी ऐसे होते नहीं है। कल परसों ही बाबा ने क्रोध की बात कितनी की, तो वही मेरा चिंतन चल रहा था कि अभी तक बाबा अगर वो बात को लेकर अगर हमारे से बात करता है तो गहराई में हम जाएंगे कभी? तो कभी भी जीवन के अंदर जो है ना, क मना कटु वचन नहीं बोलना है। ये नियम बनाओ आप सभी, कटु वचन। दूसरी बात है कड़क वचन भी नहीं बोलना है। कड़क भी बोलते हैं ना, कभी कभी बोलते हैं मैं तो बाबा सत्य बोलता हूँ, मेरे को झूठ बोलना नहीं आता है, इसीलिए वो बोलेगा तो ऐसा कड़क बोलेगा जो दूसरे को हृदय को लगेगा। इसलिए कभी कटु भी नहीं बोलना है। दूसरा कैसे नहीं बोलना है? कड़क भी नहीं बोलना है। बोलना है आपको वही बात, थोड़ी सी सॉफ्ट होकर भी बोल सकते हो ना। जैसे किसी ने आपको चाय दिया और चाय के अंदर शक्कर ज़्यादा पड़ी, अगर आप तुरंत कड़क शब्द, तेरे को इतना भी समझता नहीं है क्या जो चाय में इतना शक्कर डाला, लेकिन उसी को ही अगर आप टर्न करके भी बता देंगे ना तो भी बात हो सकती है ना। आज है ना चाय में ज़्यादा शक्कर पड़ गई है, वो फील करेगा आत्मा, वो बोलेगा अरे नेक्स्ट टाइम इसको ध्यान रखना पड़ेगा कि इसके चाय में ना थोड़ा कम शक्कर। देखो अगर कड़क शब्द में बोलेंगे ना, वो दोबारा क्या करेगी, डबल डाल देगी। क्या करेगी, डबल डालेगी। इसलिए थोड़ा कड़क शब्द भी नहीं होना, कटु भी नहीं होना चाहिए, कड़क भी नहीं होना चाहिए। और तीसरे ऐसे बोल नहीं होने चाहिए, कोर्ट वाले बोल भी। कोर्ट वाला, कोर्ट वाला मालूम है ना, वकीली बोल कैसे बोलते हैं, मैं देखूंगा, हाँ तूने ऐसा किया, ये करूंगा, तुझे मैं देख लूंगा। ये कौन से बोल हो गए, कोर्ट वाले बोल। ऐसे कोर्ट वाले बोल भी नहीं बोलना। ये हमें कमल पुष्पधारी बाबा ने ऐसे नियम बनाए थे और उस नियमों पर बाबा चलता गया, चलता गया और बाबा कमल के जैसा कोमल बन गया और बाबा सबको प्रिय लगने लगा। हम बाबा के बच्चों को भी ऐसी बातें करनी चाहिए। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि कभी भी अगर जीवन के अंदर अगर क्रोध आता है, देखो काम विकार ये हर एक की अपनी अपनी पर्सनालिटी है और अपनी अलग अलग ये बातें हैं, लेकिन क्रोध तो सबको दिखता है ना, क्या नहीं दिखता है? आपके हर एक्शन से पता चलता है कि आप कैसे हो, उसमें पता चलता है कि आप कितने क्रोधी हो, भले धीरे धीरे धीरे। लेकिन इसीलिए क्रोध को क्या करना चाहिए, हमें एक थोड़ा सा अंश मात्र उसको थोड़ा कम करना चाहिए, ताकि हमारे अंदर से बाबा की प्रत्यक्षता होने में यह बहुत बड़ा मार्जिन है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि क्रोध को बचाने के लिए पांच डी को यूज़ करना है आपको। पहली बात है कि सबसे पहला मुझे क्रोध नहीं करना, इसलिए डिलीट कर दो। क्या कर दो? डिलीट कर दो। लेकिन हमारे से डिलीट नहीं होता है तो कम से कम डिले तो कर सकते हैं ना भाई। अभी मैं क्रोध नहीं करूँगा, मैं ना चार घंटे के बाद इससे मैं बराबर पंगा लूँगा, लेकिन अभी का और चार घंटे का बाद का फोर्स कम होगा या ज़्यादा होगा?
कम होगा। तो कहने का भाव है डिले करो ना। अगर डिले भी नहीं कर सकते, नहीं नहीं मुझे अभी करना है, तो डल तो कर सकते हो ना। डल मना समझ गए ना, उसका प्रभाव जो ज़्यादा ही कुछ आप मारने वाले थे, ये करने वाले थे, उसका डल करो। अगर डल नहीं करो तो कम से कम डिल तो करो ना। देखो हाँ, अगली बार तू बोलेगा ना तो मैं बहुत गुस्सा करूंगी, हाँ ऐसा डील तो कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते? तो ऐसे डील तो करो, क्रोध कम हो जाएगा। और पांचवी बात ध्यान रखे, डेली करो, प्रैक्टिस डेली करो। ये सब जब तक प्रैक्टिस डेली नहीं करेंगे ना, क्रोध हमारा कम नहीं होगा। तो इसीलिए जीवन के अंदर हमेशा कमल पुष्पधारी माना आपको कुछ नियम मर्यादाएं बनानी होगी जो बाबा ने हम सभी बच्चों को बनाई। तो इस तरह से हमें पुरुषार्थ सभी को अलग-अलग तरीके से करना है। तो बाबा ने और एक पुरुषार्थ किया जो प्रयोग के माध्यम से हमें करना है, वो कौन सा, अभी हम करके इसको समाप्त कर दें। ओके, चलो सभी सभी ध्यान से देखो, अनुभव करेंगे सभी। मैं विष्णु के समान चारों अलंकारधारी, शंखधारी, चक्रधारी, गदाधारी, कमल पुष्पधारी। ध्यान से अपने स्वरूप को देखो। ये स्वरूप प्रवृत्ति मार्ग में रहते हुए भी निश्चिंत जीवन का प्रतीक है। मैं देख रहा हूं, मुझे भी इन चारों अलंकारों की आवश्यकता है वर्तमान समय। बाबा ने भी इन चारों अलंकारों को धारण करते हुए संगम युगी जीवन को चलाया और ब्रह्मा सो विष्णु बन गया।
मुझे भी अपने जीवन में तप करके ऐसे ही बनना है बाबा जैसा। सभी आंखें बंद करो, मन में संकल्प करो, अब कुछ भी हो जाए मुझे बाबा के इन पद चिन्हों पर चलना है। निश्चय बुद्धि से निश्चिंत जीवन की ओर चलना है। बातें आएगी, परिस्थितियां आएगी, समस्याएं आएगी, विघ्न भी आएंगे, लेकिन मुझे निश्चय बुद्धि बनकर बाबा के कदम पर कदम रखते हुए निश्चिंत जीवन जीना है। जब निश्चिंत जीवन जिएंगे तो हमें अशरीरीपन का, अव्यक्त स्थिति का, विदेहीपन का अनुभव होने लगेगा। करो यह अनुभव इस संगम युग पर, निश्चिंत जीवन का। धीरे धीरे आंखें खोलो। ओम शांति,
Namaste. Most.
Om Shanti.